Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ fish curry, जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और इसके लिए हमें अलग से कोई मसाला नहीं लेना है, बस घर में ही जो मसाले हैं उन्हीं से हम इसको बनाएंगे। और दोस्तों, यकीन मानिए, आप इस तरह से मछली बनाकर किसी को भी खिलाओगे तो वह उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे और आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रहेंगे। तो दोस्तों, चलिए बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पे ली है एक किलो मछली। तो आप कोई सी भी अपनी मनपसंद मछली यहाँ पे ले सकते हैं और उनके जो पीस होने चाहिए वो थोड़ा मोटे होने चाहिए और इनको अच्छे से हम पहले धो लेंगे और फिर इनको किसी भी जाली के ऊपर आप रख लीजिए ताकि जो पानी है वो सारा निकल जाए। गैस पे मैंने रख दी है कढ़ाई और इसमें लोहे का बर्तन ज़्यादा सही रहता है, उसमें अच्छा टेस्ट मछली का आता है। तो इसमें मैंने लगभग आधा कप जो है वो कच्ची घानी वाला सरसों का तेल मैंने लिया है और जब वो तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब नमक। तो नमक को हमने मिक्स कर लिया है। तो नमक इसलिए हमने डाला है दोस्तों ताकि मछली के अंदर तक जो है ये नमक चले जाए और इसमें हम डाल देंगे मछली के पीसेस को। तो उतने ही पीस आप डालिए जितनी कि अच्छी से इसमें फ्राई हो जाए तेल में। अब इन को जो है हम दो से तीन मिनट के बाद दूसरी तरफ पलट देंगे और दोनों तरफ हम इसको अच्छे से फ्राई कर देंगे तो ये एकदम क्रिस्पी बन जाएंगी। तो इस तरह से ये हमारी जो मछली है वो दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो चुकी है और इनको हम ले लेंगे प्लेट में और बाकी बची हुई सारी मछली को भी हम इसी तरह से फ्राई कर देंगे। साथ में दोस्तों मैंने लिए हैं खड़े मसाले। तो दो हरी इलायची है, छः सात काली मिर्च है, दो लौंग है, एक बड़ी इलायची है, दो हरी मिर्च, दो लाल मिर्च और एक तेज पत्ता। तो हरी मिर्च को आप बीच से थोड़ा सा कट कर लीजिए और लाल मिर्च को भी थोड़ा सा किनारे से कट कर लीजिए ताकि जब हम इनको तेल में डालेंगे तो ये उछल के ना आ जाएं। तो ये सारे होल मसाले हमने ले लिए हैं और इनको मैंने उसी तेल में जिसमें मछली फ्राई की थी उसी में हम इनको डाल देंगे और इन मसालों को हम अच्छे से एक से दो मिनट भूनेंगे ताकि इनका जितना भी टेस्ट है वो तेल में आ जाए।
अब मैंने यहाँ पे लिया है बारीक चॉप किया हुआ प्याज और प्याज को भी हमने, ये मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं और इनको भी हम अच्छे से, इनका कच्चापन जब तक ना चला जाए तब तक इनको हम भूनेंगे। साथ में लिया है एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम इसके साथ ही भूनेंगे। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और अपने सुझाव मुझे कमेंट के द्वारा ज़रूर दीजिए। तो दोस्तों, यहाँ पे हमारे प्याज जो हैं वो भून चुके हैं। इनको हमें ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का जो पिंक कलर होता है वो प्याज में आना चाहिए। तो इतना ही हमें इसको भूनना है। और अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है वन फोर्थ कप के करीब गर्म पानी। तो गर्म पानी डालने से क्या होगा, जो हमारा प्याज है अभी एकदम गर्म था तो वो थोड़ा सा गल जाएगा। तो देखिए गर्म पानी डाला तो प्याज हमारे एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, गल गए हैं। अब यहाँ पे डालेंगे हम टमाटर की प्यूरी। तो ये मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और ये देसी टमाटर हैं। इसकी प्यूरी बना के हमने इसमें ऐड कर दिया है। तो देसी टमाटर काफ़ी खट्टे होते हैं। अगर आपको खट्टा ज़्यादा चाहिए तो आप यहाँ पे इमली का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम बाकी पिसे हुए मसाले। तो ये मैंने एक बड़ा चम्मच लिया है धनिया पाउडर, भुना जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला है आधा चम्मच के करीब, आधा चम्मच ही हल्दी और एक चम्मच मैंने लिया है लाल मिर्ची और वो देगी मिर्च है, तो इससे कलर भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। और इन सबको हम भूनेंगे। तो ये मसाला हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ये तेल ना छोड़ दे। तो दोस्तों, अपने सुझाव मुझे ज़रूर कमेंट करके दीजिए कि आपको मेरे द्वारा बनाई गई रेसिपी कैसे लगी और आपको इसमें क्या चीज़ अच्छी लगी, क्या ख़राब लगी, तो ये प्लीज़ आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। तो मसाला भी हमारा यहाँ पे भून चुका है क्योंकि इसने तेल जो है वो छोड़ दिया है। तो इस पे अब हम डाल देंगे थोड़ा सा गर्म पानी और। तो ये मैंने यहाँ पे आधा कप के करीब गर्म पानी और डाला है। और आपको जितनी ग्रेवी पतली चाहिए आप उतना ही इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने स्वाद के हिसाब से नमक डाला है। नमक हमने पहले भी इसमें डाला हुआ है तो इसलिए नमक को थोड़ा कम ही यूज़ करेंगे। और अब जो हमने फ्राई की हुई मच्छियाँ थी उसको हम इसमें डाल देंगे। तो ग्रेवी हमारी एकदम रेडी है और मच्छी पूरी पकी हुई है तो उसको हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। और बाकी जो प्लेट में जो ऑयल था ना वो मछली का, उसको भी हमने इसमें डाल दिया है। अब इसको दोस्तों हम ढक्कन लगा के जो है एकदम स्लो फ्लेम पे पाँच मिनट तक पकाएँगे, बस इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि gravy भी पक चुकी है और फ़िश भी हमारी पूरी पकी हुई है। बस पाँच मिनट तक ताकि वो मसाले को एब्जॉर्ब कर ले। और पाँच मिनट हो चुके हैं और पाँच मिनट के बाद हमारी जो फ़िश है वो एकदम रेडी है। तो दोस्तों, अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए और अपने सुझाव मुझे दीजिए। और thank you so much दोस्तों मेरे वीडियो को वॉच करने के लिए, मुझे अपना सपोर्ट देने के लिए। और ये मैं आपको काट के दिखा रही हूँ, तो ये देखिए अंदर तक मच्छी हमारी कितनी अच्छे से पकी हुई है।